क्या आप अपना बिना चेहरा दिखाए हुए pdf में कुछ इस तरह से पढ़ाना चाहते हैं? अगर पढ़ाना चाहते हैं तो फिर ये वीडियो आपके लिए। जैसे कि यहाँ पे मैं पढ़ाऊंगा कि जियो ने भारत में 5G क्रांति के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया है, तो इसका आंसर होगा गूगल। फिर चलेंगे अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। दिल्ली खेल विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति कौन बनी? तो इसका हो जाएगा कर्णम मल्लेश्वरी। तो इस तरह से अगर आप पढ़ाना चाहते हो तो फिर ये वीडियो आपके लिए है। तो चलिए शुरू करते हैं और इसको जानते हैं कि हम लोग कैसे ओबीएस में सारी चीज़ें कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं मनीष कुमार आप सभी लोगों का अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। तो जैसे कि आप लोगों ने प्रीव्यू में देख लिया है कि आज के वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं। उसके बाद एक चीज़ और करने वाले हैं कि अगर आप चाहते हो कि अगर कॉर्नर में आपका जो कॉर्नर में होता है वो वीडियो अगर आए तो उसके लिए भी मैं नेक्स्ट स्टेप में बता दूंगा। उसके बाद बस एक स्टेप ऐड करना होगा और उसके बाद हमारा वो भी जो कॉर्नर में वीडियो चलता है वो भी चलने लगा। अगर आपको कॉर्नर में वीडियो चला के और बाकी पूरे स्क्रीन पे pdf पे पढ़ाना है तो वो करो। अगर आपको फेस दिखा के नहीं बनाना है तो आप फर्स्ट हाफ में वीडियो देख सकते हो और आपका काम हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ऑल राइट, तो अब आप देख सकते हो कि मैं स्क्रीन पे आ चुका हूँ। तो अब यहाँ से क्या करना है कि हमें ओबीएस ओपन करना है। पहले हम ओबीएस जो है हमारा स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिए यूज करने वाले हैं, तो ओबीएस को ओपन कर लिए। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपका एक सीन लिखा होगा और यहाँ पे जो भी सोर्स है उसमें हमें सोर्स ऐड करना पड़ेगा। तो हमें दो सोर्स ऐड करना पड़ेगा। एक होगा जो हमारा आवाज़ को रिकॉर्ड करेगा और जो दूसरा होगा वो जो है हमारा डिस्प्ले को रिकॉर्ड करेगा। तो चलिए पहले आवाज़ को रिकॉर्ड करने के लिए ऐड कर लेते हैं। यहाँ पे यहाँ पे जाना है ऑडियो इनपुट कैप्चर में और यहाँ पे बस ओके कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपसे पूछेगा कि कौन सा डिवाइस आप यूज करना चाहते हो। तो अगर आपने बोया का माइक या कोई भी माइक लगा रखा है तो फिर उसमें आपको एक माइक्रोफोन का ऑप्शन आएगा, और अगर नहीं आता है तो स्टीरियो मिक्स जो आपका Laptop का जो भी माइक होगा वो उसमें शो कर रहा होगा। तो हम यहाँ पे माइक्रोफोन वाला सेलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि मेरे पास बोया माइक है। इसको कर देते हैं ओके। अब देखो यहाँ पे आप लोगों को ये देखने लगा होगा कि ऑडियो इनपुट कैप्चर में मेरा देखो जैसे ही मैं बोल रहा हूँ तो ये रेड वाले सेक्शन में चला आ रहा है और जैसे ही मैं चुप होऊंगा वो ग्रीन हो जाएगा, देखना कम हो रहा है। तो इस तरह से आप देख लिए कि हमारा audio input capture device add हो गया। अब जो दूसरा ऐड करना होगा वो ऐड करना होगा डिस्प्ले कैप्चर। यहाँ पे विंडो कैप्चर ना ऐड करके हमें करना है डिस्प्ले कैप्चर, क्योंकि विंडो कैप्चर में बहुत बार ऐसा होता है कि हम लोग बहुत सारे ऐसे कंपैटिबिलिटी इशू आते हैं कि हम वन नोट को या फिर कोई अदर अदर सॉफ्टवेयर होता है जिसे हम लोग कैप्चर करने की कोशिश करते हैं तो वो ब्लैक स्क्रीन आता है। तो इसके लिए जो सबसे बेस्ट सॉल्यूशन है कि हम डिस्प्ले कैप्चर को ऐड करेंगे। यहाँ पे डिस्प्ले कैप्चर पे किए, ओके कर देंगे इसको। यहाँ पे भी सिंपली हमें ओके कर देना है, ठीक है। अब हमारा डिस्प्ले कैप्चर भी ऐड हो चुका है और ऑडियो इनपुट कैप्चर भी ऐड हो चुका है। अब क्या करना है कि एक pdf जो हमारा जो बना हुआ pdf होगा उसको ले आना है। तो देखो मैं यहाँ पे ले आता हूँ।
ऑलराइट, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे अब ओबीएस में रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दिया था। अब इसके बाद क्या करना है कि हमको सबसे पहले जो है हमारा pdf ओपन करना है। तो pdf ओपन करने के लिए आपके पास जो भी pdf होगा उसे ओपन कर लेना है। मैं यहाँ पे एक यूट्यूब चैनल है रवि सर का, वहाँ से मैंने pdf को लिया है और ये pdf का सारा राइट्स उन्हीं के पास है। मैंने यहाँ पे इसको डबल क्लिक करके ओपन कर लिया। जब आप ओपन करोगे तो यहाँ पे देखो माइक्रोसॉफ्ट एज में आपका ये pdf ओपन हो जाएगा। तो सिंपली अब क्या करना है कि इसको पहले बड़ा कर लेना है। जैसे जैसे मैं स्टेप्स बता रहा हूँ वैसे वैसे आपको करना है। आपने बड़ा कर लिया, अब आपको थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं, यहाँ तक कर लेते हैं, ठीक है। इसके बाद हमें क्या करना होगा कि अभी एक दो चीज़ और बता देता हूँ, उसके बाद फिर मैं बता दूंगा कि ये pdf जैसे आपका अभी ऊपर वाला सेक्शन भी आ रहा होगा, नीचे वाला भी आ रहा होगा, तो इसको कैसे कट करना है वो मैं नेक्स्ट स्टेप में बताऊंगा। उससे पहले ये बता देता हूँ क्योंकि इस, ये वाला पोर्शन अगर मैंने कट, कट वाले में कर दिया तो फिर आप लोग को दिखेगा नहीं। तो यहाँ पे ड्रॉ वाले में जाना है। ड्रॉ में कोई भी, जैसे यहाँ पे मैंने रेड कलर सेलेक्ट कर लिया और कुछ थिकनेस सेलेक्ट करना होगा। जैसे अगर मैं इतना थिकनेस सेलेक्ट करके रखूँगा तो देखो किस तरह का मेरा दिखेगा। देखो इतना थिक दिख रहा है। अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो यहाँ से देखो इस थिकनेस को बस इसको स्लाइड करना है, ये स्लाइड करो और ये थिक बढ़ जाएगा, थिकनेस बढ़ जाएगा। देखो अभी इतना ज़्यादा थिक मेरा लाइन बनने लगा है। तो जैसे ही मैं स्क्रॉल करूँगा, नीचे स्क्रॉल करूँगा, ठीक है। अब जैसे ये क्वेश्चन दिया हुआ है क्या आज ट्वेंटी एट्थ जून है और इसी का ये मैंने pdf डाउनलोड करा था रवि सर वाला। तो यहाँ पे देख सकते हो कि माइक्रोसॉफ्ट ने विंडोज़ 11 को लॉन्च किया है, तो ये किस प्रकार का चीज़ है, मतलब ये एंटीवायरस है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, गेम है, प्रोसेसर है। तो यहाँ पे तो आंसर लिखा हुआ है, आप अगर आंसर नहीं लिखे होगे तो ये वाला पार्ट आपका नहीं दिखेगा। और यहाँ पे आप बताओगे कि देखो ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो देखो कितना आसानी से मैं सारी चीज़ें लिख, और यहाँ पे मान लो कि लिखना चाहता हूँ कि माइक्रोसॉफ्ट जैसे कि क्या बोल सकते हैं कि यहाँ पे हेड क्वार्टर, तो इसका हेड क्वार्टर कहाँ है, तो इस तरह से हम लिख के भी बता सकते हैं कि वाशिंगटन में इसका हेड क्वार्टर है। तो कितना आसानी से हम लोग कोई चीज़ को पढ़ा ले रहे हैं। और नीचे इसका डिटेल्स भी दिया हुआ है, जैसे नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे देखो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में करके इसका दिया हुआ है कि स्थापना कब हुआ, मुख्यालय कहाँ है, ये सारी चीज़ें, इसका सीईओ कौन है, ये सारी चीज़ें डिटेल्स दी हुई है। और यहाँ पे आप बैकग्राउंड में देख भी सकते हो कि current affair by Ravi sir, तो मैंने रवि सर का ही ये pdf लिया और सारे राइट्स उन्हीं के पास है, ठीक। तो आप तो ये सीख लिए कि आपका ये pdf चलने लगा, लेकिन अभी आप क्या चाहते हो, अभी आप चाहते हो कि ये वाला जो ऊपर वाला पोर्शन और नीचे वाला पोर्शन ना आए, तो उसके लिए चलिए हम लोग ओबीएस में कुछ सेटिंग्स कर लेते हैं। तो ओबीएस में सेटिंग करने के लिए यहाँ पे जाएंगे, ठीक है। और अब हमें जो जो पोर्शन नहीं चाहिए उसे हम कट करके हटाएंगे। तो कट करने के लिए क्या करना है कि जैसे यहाँ पे जाओगे तो आपका देखो ये दो लाइन बन जाता है, ऊपर और नीचे का एरो का साइन बन जाता है। अब इसको क्या करना है कि ऑल्ट प्रेस करके रखना है और इसको ऐसे नीचे की ओर मूव करना है, जहाँ तक कि आपका देखो यहाँ पे पेज नंबर टू आ रहा था तो वो सारे पार्ट को हमने कट कर दिया। अब इसी तरह से मैं नीचे से भी इसको ऑल्ट प्रेस करके कट कर दूंगा, ठीक है। और राइट साइड से भी सॉरी लेफ़्ट साइड से भी इसको कट कर दूंगा, इसी तरह से राइट साइड से भी इसको कट कर देंगे, ठीक है। अब ये हो गया। तो अभी आपको क्या होगा कि अगर मैं इधर जाऊंगा, अब देखना जैसे ही मैं बैक करूंगा आपको थोड़े ही पोर्शन दिखेंगे। तो देखो आपको ये वाला पोर्शन यहाँ पे दिख रहा है और कर्सर के मैं बाहर ले गया तो वो सारी चीज़ें नहीं दिख रही है। तो आपको दिखेगा लेकिन जो वीडियो रिकॉर्ड हो रहा होगा उसमें नहीं दिखेगा। तो यहाँ पे जाना है और राइट क्लिक करना है, यहाँ पे देखो ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करना है और यहाँ पे फिट टू स्क्रीन कर देना है, या फिर कंट्रोल एफ करोगे तब भी हो जाएगा। अब फिट टू स्क्रीन करने के बाद देखो आपको कितना क्लीन सही दिखने लगा होगा। और जब मैं स्क्रॉल करूंगा तो सिर्फ आपको वही पोर्शन दिखेगा, एक्स्ट्रा जो पोर्शन था वो सारी चीज़ें कट हो चुकी है। ऐसा नहीं कि वो पोर्शन कट होगा, लेकिन जो वीडियो रिकॉर्ड होगा उसमें ये सारे पोर्शन ही आएंगे। जैसे अब सब सोनिक क्रूज का आएगा कि परमाणु मिसाइल निर्भय का सफल परीक्षण किसने किया, तो डीआरडीओ वाले ने किया है, तो डीआरडीओ। अब आपको डीआरडीओ का फुल फॉर्म बताना है या कुछ भी बताना है तो यहाँ पे आप आराम से लिख सकते हो और जो भी चीज़ें लिखोगे वो इस पोर्शन में दिखेगी। और अगर आपको कलर भी चेंज करना है तो कलर वाला सेक्शन अभी आपको नहीं दिख रहा होगा, लेकिन मैंने आपको ड्रॉ वाला चीज़ बताया था, तो ड्रॉ वाले पे जाना है और इसका थिकनेस चेंज करना है और यहाँ पे लिखना है। जैसे कुछ भी लिखोगे, कितना भी मोटा लिखोगे, अब ये सारी चीज़ और स्क्रॉल करना है, सिंपली स्क्रॉल हो रहा है देखो। अब जैसे आप पढ़ाना चाहते हो वैसे पढ़ा सकते हो, ठीक है। ऑल राइट, तो अगर अभी तक आपने वीडियो को देख लिया है तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगला दो मिनट वीडियो और देख लो, क्योंकि अगर आप दो मिनट वीडियो और देख लेते हो तो इन फ्यूचर अगर आपको अपना वीडियो भी कॉर्नर में चलाना होगा तो वो भी सीख जाओगे। तो कैसे हम लोग कॉर्नर में अपने वीडियो को चला सकते हैं, तो इसके लिए हमें कहाँ जाना पड़ेगा, यहाँ पे जो प्लस आइकन है यहाँ पे जाना है और यहाँ से ऐड करना है वीडियो कैप्चर डिवाइस, इस पर क्लिक करना है। तो देखो जैसे ही ओके करेंगे यहाँ पे, फिर इसके बाद देखो मेरा अभी जो भी Laptop का मेरा वेबकैम था वो चलने लगा। लेकिन मैंने आप लोगों को एक वीडियो में बता रखा है कि Laptop का वेबकैम नहीं, हमको तो अपने Mobile को वेबकैम के जैसा यूज करना है और उसके लिए हम लोग ड्रॉइड कैम को इंस्टॉल करते हैं। तो ड्रॉइड कैम का वीडियो देखना होगा तो मैंने ऑलरेडी एक इसके लिए वीडियो बना लिया है, आप लोग जाके playlist से देख सकते हो। तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ ड्रॉइड कैम सोर्स थ्री। ओके, देखो अब मेरा वीडियो कितना क्लीन आने लगा है, मतलब जो भी मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा है मेरा Mobile, उससे मैं बहुत ही अच्छा और क्लियर वीडियो शो हो रहा है। तो अभी कर लेते हैं इसको ओके। अब इसके बाद देखो यहाँ पे ये है, तो हमें कहाँ पे चलाना था, हमें राइट कॉर्नर पे यहाँ पे चलाना था, ठीक है। इसको राइट कॉर्नर पे ला दिए। इसके बाद इसको छोटा कर लेंगे, जितना भी अपने अपने हिसाब से छोटा कर लेना, जितना भी छोटा करना था। अब इस पे क्या करना है कि यहाँ पे जो वीडियो कैप्चर डिवाइस है इस पे क्लिक करना है और इस पे फिर राइट क्लिक करके यहाँ पे फिल्टर में जाना है। फिल्टर में जाने के बाद क्या करना है कि यहाँ पे प्लस क्लिक करना है और यहाँ से देखो एक क्रोमा की करके फिल्टर होगा वो लगाना है। क्रोमा की इसलिए लगाना है क्योंकि मैंने जो पीछे में ग्रीन स्क्रीन लगा रखा है ना, वो ग्रीन स्क्रीन सही से काम करे। यहाँ पे ओके कर देते हैं। अब देखो तो जो भी मेरा था ग्रीन स्क्रीन, मतलब कि जो भी ग्रीन वाला पार्ट था वो सारे पार्ट को हटा दिया और जो मैं अभी यहाँ पे मेरा सिर्फ वीडियो चल रहा है, यहाँ पे थोड़ा आपको ब्लरी दिख रहा होगा, लेकिन जैसे ही इसको क्लोज करेंगे तो यहाँ पे देखना, देखो ये क्लीन चलने लगा है। अब क्या है कि जैसे ये मेरा जो वीडियो है वो मैं चाहता हूँ कि मेरा अपर पार्ट यहाँ इसके ऊपर वाला पार्ट आए और नीचे वाला पार्ट ना आए, तो उसके लिए क्या करना है कि फिर से जो बताया था ऑल्ट प्रेस करके कट करना है। तो यहाँ पे मैंने ऑल्ट प्रेस कर लिया और इसको मूव करके यहाँ से ऐसे कट कर लेंगे। इसको लेफ्ट साइड से भी अगर कट करना है तो यहाँ लेफ्ट ऑल्ट प्रेस करेंगे, इसको मूव करेंगे लेफ्ट साइड से। राइट साइड से भी कट करना है तो राइट साइड से भी ऑल्ट प्रेस करके रखे हैं और इसको ऐसे मूव कर लिए। अब देखो यहाँ पे इसको ला के नीचे में रख देंगे। उसके बाद अगर आपको बड़ा करना है तो आराम से आप बड़ा कर सकते हो इसको मूव करके, तो इतना बड़ा। अब देखो मैं इसको मिनिमाइज कर देता हूँ और देखो मेरा कैसे वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है। मेरा कॉर्नर में वीडियो भी चलने लगा और यहाँ पे जो मैं जो भी चीज़ पढ़ाऊँगा वो सारी चीज़ें यहाँ से मैं पढ़ा सकता हूँ। तो अभी मैं क्या करता हूँ कि ड्रॉ वाला सिलेक्ट नहीं था, मैं एक सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। थिकनेस थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। अब देखो जैसे यहाँ पे मेरा डी आर डी ओ आंसर हुआ तो यहाँ पे डी आर डी ओ पे टिक कर देंगे और हम आगे अपने क्वेश्चन को स्क्रॉल करके फिर पढ़ाएंगे। और अभी अभी क्या है कि जैसे मैं हैंड का मूवमेंट करूंगा या कोई चीज़ ऐसे समझाऊंगा तो वो सारी चीज़ें हमारी रिकॉर्ड हो रही है। तो इससे क्या होता है कि हमारा वीडियो क्वालिटी थोड़ा सा और बेटर हो जाता है। तो अगर आप वीडियो चला के करना चाहते हो तो ऐसे कर सकते हो, और नहीं तो जो पहले बताया वो सारी चीज़ें कर सकते हो, सिर्फ आपको वीडियो कैप्चर डिवाइस को ऐड नहीं करना है। मैंने आपको इसलिए ये बता दिया कि अगर इन फ्यूचर आप अपना फोटो दिखा के और पढ़ाना चाहते हो, जो भी वीडियो चला के पढ़ाना चाहते हो तो फिर वो भी कर सकते हो। तो आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अब मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।